दुबई सरकार ने भारतीयों के लिए वीज़ा फ्री कर दिया है। मतलब कि पाँच प्रकार के ऐसे भारतीय हैं जो बिना वीज़ा दुबई में जा सकेंगे। दुबई जाने के बाद में उनको वीज़ा मिलेगा और वहीं पर उनको पेमेंट करना होगा। मतलब वीज़ा अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है और दुबई में जाने के बाद में वहाँ भी वीज़ा की डेट को और बढ़वा सकेंगे और डेट बढ़वाकर वहाँ रह भी सकेंगे, घूम भी सकेंगे, जो करना चाहे सो कर सकेंगे। इस वीडियो में वीज़ा ऑन अराइवल फैसिलिटीज के बारे में बताने जा रहा हूँ, जो यूएई सरकार इंडियन के लिए फ्री किया है। इंडिया से दुबई जाने के लिए पहले वीज़ा अप्लाई करना होता है, उसके लिए कई दिन का समय लग जाता है और एजेंट एक्स्ट्रा चार्ज भी ले लेते हैं। लेकिन अब दुबई जाने के लिए केवल आपके पास पासपोर्ट होना चाहिए और सिर्फ़ टिकट बुकिंग करके जा सकेंगे। लेकिन इसमें सभी प्रकार के लोग शामिल नहीं है, केवल पाँच कैटेगरी के ही लोग हैं जो दुबई में बिना वीज़ा जा सकेंगे। एयरपोर्ट पर जाने के बाद में एयरपोर्ट पर उनकी वीज़ा मिलेगा। अगर यह पूरी जानकारी चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीज़ा ऑन अराइवल की फैसिलिटीज़ दुबई सरकार जो शुरू किया है, वह उन लोगों के लिए शुरू किया है जिनके पास यूएस का वीज़ा है या यूएस ग्रीन कार्ड है या यूरोपियन यूनियन कंट्री के किसी भी देश का रेजिडेंस मतलब परमानेंट रेजिडेंसी या वीज़ा है या फिर यूके का वीज़ा है, वह लोग भी वहाँ दुबई में जा सकेंगे और अराइवल के बाद में वीज़ा ले सकेंगे। मतलब कि यूनाइटेड स्टेट ऑफ़ अमेरिका की वीज़ा होना चाहिए या यूके का या यूरोपियन यूनियन कंट्री के जो 27 देश है, उस 27 यूरोपियन देश के किसी भी देश का वीज़ा होगा तो भी वहाँ जाने के बाद में अराइवल के बाद वीज़ा प्राप्त कर सकेंगे। और कम से कम आपके पासपोर्ट में छह महीने की वैलिडिटी होना चाहिए। अगर पासपोर्ट में छह महीने की वैलिडिटी है तो ही इस कैटेगरी वाले लोग जा सकेंगे और वैलिड टिकट लेकर के और ट्रेवल कर सकेंगे। ये फैसिलिटीज़ आज से शुरू किया गया है और जो लोग वहाँ पहुँच चुके हैं या जा रहे हैं, वह लोग दो महीने वीज़ा को एक्सटेंड कर सकते हैं। मतलब कि अराइवल पर चौदह दिनों का वीज़ा मिलेगा, चौदह दिन तक ही रह सकेंगे और एक्स्ट्रा रहना होगा तो और साठ दिन वीज़ा को बढ़वा सकेंगे, साठ दिन एक्स्ट्रा भी रह सकेंगे, उसके बाद वहाँ से रिटर्न होना होगा।